मैं एक हिंदू हूँ और टिचर भी मैं मराठी अनुवात का कुरान पढ़ रहा हूँ उसमें लिखा है एक पुरूस आनिक स्रियांग के साथ शादिक कर सकते और दूसरा मेरा सवल है और तिसरा मेरा प्रस्णा है पहला प्रस्णा मेरा इसा है एक पुरूस एक ही श्री का श्री को न्याय दी सकता है लेकिन पुरान में लिखा है एक पुरूस एक से ज़्यादा श्रियांग के साथ शादिक कर सकता है तो आप उसका जवाब चाते हैं और एक सवाल का जवाब भी बहुत ज़ादा है आपके पहले सवाल का जवाब दूना भाइसाब ने पूचा है आपके हिनु मजबदे क्टा जवाब ज़ादा में लिखा एक एक से ज़िया कर सकते हैं तो इसकी वज़े क्या है कि आप कितनी भी आउरोतों से शादी कर सकते जब आप पढ़ते रामायन आपकी हिंदू मजब की किताब रामायन में लिखाए कि श्री राम के वालित की कितनी भीवियां थी कितनी थी बहुत से दश्रत की कितनी भीवियां थी लेकिन वो ठीक नहीं है बचीक नहीं की कितनी डंसरत को चार थे कितनी दी चार क्माँने में तीन बभी आई रहाँ है कि श्राम के वाल्ड ने गुना किया जितर नहीं लिखा है आप जब मांबारत पड़ेंगे श्री कितनी थी लेकिन ये ठीक नहीं है कैसे आदमी है श्री कृष्णा को गलत बोल रहा है आप समालोबा हिंदू लोग आपको मारेंगे श्री क्रिशन गलत कर सकते हैं आपके मुदाबिक श्री क्रिशन गलत कर सकते हैं आपके मुदाबिक श्री क्रिशन गलत कर सकते हैं हम तो श्री क्रिशन को गौड मानते हैं गौड मानते हैं तो गौड गलत कर सकते हैं गौड गलत कर सकते हैं आपके श्री क्रिशन के कितने भी आप जब महामारत पढ़ेंगे उसमें लिखा है कि श्री कृषिन के 16108 भीविया थी श्री कृषिन के 16108 भीविया थी तो मुसल्मान की चार क्यों नहीं रहे सकती है आप जब बाइबल पढ़ेंगे बाइबल में लिखा है कि सुलیमान अले स्थलैम की 700 भीविया थी बाइबल पढ़ेंगे बाइबल के मताबिक अबराइम complaining की तीन बीवियां थी, छो आप दिगर मख़भ की किताब पढ़ेंगे, हिंदु मखभ, यहुद मखभ, इसाय मखभ में, आप कितनी बीविया कर सकते, रख सकते, लेकिन इसलाम में खुरान में लिखा है, सुरा निसा में सुरा नम्बर चार, आयत नम्बर तीन में, कैं मैरे चिशादी करो तो यह जुम्ला सिर्फ एक से शादी करना ये सिर्फ Quran में लिखा है हिंदू मजभ के हिसाब से इसाइ मजभ के हिसाब से यहुद मजभ के हिसाब से आप कितुनी भी शादी कर सकते पां यह दस 1000 कुरान में अभी देखेंगे क्यों इसलाम में एक मरत को एक से ज्यादा बीवी करने की ज्यादत है आम तोर पे लड़की और लड़का मेल एंड फीमेल अबॉन इक्वल प्रोपोर्शन हां लेकिन आप कोई भी डॉक्टर से पूछिए जो बच्चों का डॉक्टर एपीडिय लिए ताकतवर मतलब मेडिकल जर्म्स को फाइट करने के लिए बीमारों के खिलाफ लड़ने के लिए अफीमेल चाइल कें फाइट जर्म्स एंड डिजी से मच बेटर तो पीड़कें की मोत लड़की से ज्यादा है जब जिन्दगी आगे बढ़ती है हम देखते हैं कि कई लोग मर रहे है ऐकसिडेंट में शराब के वज़े से ड्रक के वज़े से बिकॉज अफ एकसीडेंट बिकॉज ऑफ वार अक्सर मर्द लोग ज्यादा मर रहे आउरत से आज की तैकिक ये कहती है कि दुनिया में औरत मर से ज्यादा है सिर्फ नियॉयोंक के अंदर 10 लाग से ज्यादा औरते मर से ज्यादा है सिर्फ USA में 7.8 million females 78 lakh females are more than males in Germany alone 50 lakh female male से ज्यादा है UK में सिर्फ 40 lakh औरते आदमियों से ज्यादा है रश्या में 90 लाक औरते आदमी से ज्यादा है अल्ला सुभानाव ताला जानता है कितनी लाको औरते क्रोरो आरुकते आदमी से ज्यादा है सिर्फ चंद मुमालिक में इंडिया और दिगर थर्ड वर्ल कंट्री में औरते मर से कम है क्योंके हिंदुस्तान में female infanticide है female feticide है बच्चा पैदा होने के पहले पता चल जाता है लड़की है तो उसको abortion करो लड़की पैदा होती है टामिलनाडू government hospital के हिसाब से दस लड़कियां जब पैदा होती है दस में से चार का गतल किया जाता है ये नाजाइस चीज़ जब खतम होईगी तो हिंदुस्तान में भी लड़कों की तादाद आद्मियों से ज़्यादा होगी हम जब तैकिक करते पता चलता है कि दुनिया में कडोडो आउरते मर से ज़्यादा है मिसाल के तोर पे आपकी बहन या मेरी बहन USA में रह रही है और market saturated है हर आदमी ने एक आउरत से शादी कर दी फिर भी 78 लाख 7.8 मिलियन फीमेल को शोहर नहीं मिलेगा हो सकता है कि आपकी भेन या मेरी बहन उन 7.8 मिलियन फीमेल में से जिनको शोहर नहीं मिला उनके लिए सिर्फ दो रास्ते है एक रास्ता है कि वो ऐसे आदमी से शादी करे जिसकी बीबी मुझूद है या वो बाजार की आउरत बन जाए बाजार की जीनत बन जाए आप कहे जाकिर बाजाज की जीनत इतना वाहियाद लव्ज यह सबसे सफेस्ट किरिड वर्ड है पॉब्लिक प्रॉपर्टी इससे अच्छा वर्ड मैं इस्सिमाले नहीं कर सकता हूं और कोई भी मॉडस्ट लड़की आउरत यह कहेंगी कि जब दोनों के बीच में चॉइस है मैं पसं और कि आदमी आउरतों से जिना करता है शादी करने के पहले कितने आठ कोई करता है दो कोई करता है चार कोई नहीं करता है कोई 25 सिर्थि कहती यह आँट और यहांं की बीवी बनते हैं जिसकी बीवी है दूसरी बीवी बनने के बावजूद उस औरत को इजदत मिलती है उसकी अबरू रहती है उसको सारे अपने हुकुक मिलते है जब बाजार या औरत को बाजार की जीनत के औरत को अपने हुकुक नहीं मिलते उसकी इजदत नहीं रहती उसके अबरू